अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Mutton kaddu की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। सबका एक अपना ही तरीका होता है इसे बनाने का, लेकिन आज मैं आपके साथ अपना तरीका शेयर कर रही हूँ। तो चलो फिर बनाना शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ मेरे पास है कुकर में दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। मैं ये सब्ज़ी सरसों के तेल में बना रही हूँ, आप कोई सा भी तेल ले सकते हैं। और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, इसकी झल निकल जाएगी, तब हम इसमें डालेंगे प्याज। मैंने ये एक लार्ज साइज़ की प्याज ली है और प्याज को हम थोड़ा सा पका लेंगे। जैसे ही प्याज हल्की सी सॉफ्ट होगी ना, तब हम इसमें डालेंगे Mutton. तो मैंने ये 400 ग्राम लिया है Mutton. मैं ये सब्ज़ी Mutton में बना रही हूँ, लेकिन आप बड़े का गोश्त या फिर चिकन में भी बना सकते हैं। अब गोश्त में हम डालेंगे डेढ़ टी स्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। दो टीस्पून डालेंगे Lehsun Adrak ka pest. अब Lehsun Adrak और प्याज के साथ में Mutton को हम थोड़ा सा भून लेंगे। जब इस तरह से Mutton को प्याज Lehsun Adrak के साथ में भूनते हैं ना, तो Mutton में जो महक होती है यानी स्मेल होती है वो ख़त्म हो जाती है। और ये देखिए तीन मिनट हो गए हैं मुझे Mutton को भूनते हुए Lehsun Adrak के साथ में। तो अब मसालों में हम इसमें डालेंगे आधा टी स्पून Haldi powder, डेढ़ टी स्पून लेंगे Dhaniya Powder, और अब इसमें हम एक टेबल स्पून डालेंगे Laal Mirch। मिर्च आप थोड़ी सी ज़्यादा ही इसमें डालें, क्योंकि ये जो kaddu है ना तो हल्का सा मीठा होता है, तो आप थोड़ा सा मिर्च ज़्यादा रखेंगे ना तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और चटपटी सी अगर ये सब्ज़ी हो ना तो फिर तो क्या ही कहना। और ये देखें मसालों को हमने गोश्त में अच्छे से मिला दिया है। तो इस टाइम पे डालेंगे हम इसमें पानी। मैं इसमें एक कप पानी इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि Mutton है तो जल्दी से पक जाएगा। अगर आपने बड़े का गोश्त लिया है तो फिर उसमें पानी भी ज़्यादा जाएगा और कुकिंग टाइमिंग भी बढ़ जाएगी। और चिकन लिया है तो फिर तो बहुत ही कम वक्त लगेगा। अब प्रेशर कुकर की हम लिड लगा देंगे। हाई फ्लेम पे एक विसल आने के बाद Mutton को हम 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे कुक कर लेंगे, क्योंकि हमें Mutton को 80% पकाना है। तो जब तक Mutton पक रहा है, इधर हम जो पम्पकिन है ना उसको कट कर लेंगे। तो मेरे पास एक छोटा फूल था पम्पकिन का, यानी kaddu, तो कुछ लोग इसे लाल फूल की लौकी भी बोलते हैं। अब इसका जो छिलका है उसे हम निकाल देंगे और फिर डेढ़ डेढ़ इंच के पीसेस में हम इसको कट कर लेंगे। इधर देखें Mutton को भी हमारे पकते हुए थोड़ा सा टाइम हो गया है। तो अब इसमें मैंने डाला है ये एक छोटा सा टमाटर और Hari Mircheं। टमाटर जो ना मैंने बहुत बड़ा नहीं लिया, बस छोटा सा ही लिया था। अच्छे से मिला देंगे और अब इसमें हम ऐड करेंगे kaddu. तो मैंने इसको तीन से चार बार अच्छे से वॉश कर लिया था। अब गोश्त और kaddu को हम हाई फ्लेम पे अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे।
अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो मैंने ये एक कप पानी इस्तेमाल किया है। बहुत ज़्यादा आपको पानी नहीं लेना क्योंकि जो कद्दू है ना, ये भी अपना पानी रिलीज़ करेगा और बहुत जल्दी से गल जाता है। और बस इसमें हम मीडियम फ्लेम पे चार सीटी लगा लेंगे। देखें, चार सीटी मैंने इसमें लगा ली थी और कुकर का जब प्रेशर खुद से निकल गया तब मैंने इसको खोला है। और ये देखें, कद्दू और जो Mutton है ना हमारा अच्छे से पक गया है। अब इसके जो ये पीस है ना कद्दू के, इसे मैं मैश कर दूँगी चम्मच से। आप चाहें तो इसके ये पीस साबुत भी रख सकते हैं, लेकिन मैं ये जो सब्ज़ी है ना कद्दू की, इसको बॉयल्ड राइस के साथ में सर्व कर रही हूँ। और चावल के साथ में ना ये हल्के से जब मैश होते हैं ना तभी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इनका। वैसे तो ये सब्ज़ी रोटी के साथ में भी बहुत अच्छी लगती है, लेकिन पर्सनली मुझे ये सब्ज़ी चावल के साथ में ही अच्छी लगती है। और अब इसको ढककर हम थोड़ा सा और कुक कर लेंगे। और ये देखिए, सब्ज़ी को हमारी पकते हुए लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट हो गए हैं। ऑयल इसका सरफेस पे आ गया है। वैसे मैंने इसमें ज़्यादा ऑयल नहीं डाला था क्योंकि मुझे इस सब्ज़ी में ज़्यादा ऑयल पसंद नहीं है, लेकिन आप चाहें तो ज़्यादा ऑयल भी ले सकते हैं। अब इसमें हमने आधा टी स्पून डाला है Garam masala पाउडर और काफ़ी सारा डालेंगे बारीक कटा हुआ Hara Dhaniya. और इस तरह से हमारी बहुत ही ज़बरदस्त जायकेदार Mutton kaddu ki sabzi बनकर बिल्कुल तैयार है। यकीन मानना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ये। तो उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।